Hey guys, welcome to Tech with Aman. And इस वीडियो में हम देखेंगे कि how to scale your database and majorly हम एक्सप्लोर करेंगे when to scale your database, types of scalings and different scaling methods जो हम database को स्केल करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये वीडियो System Design सीरीज़ का एक पार्ट है, link in the description. And मैं System Design रिलेटेड और भी काफ़ी वीडियोस बनाता रहता हूँ, सो उसके लिए प्लीज़ कंसिडर सब्सक्राइबिंग। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले आता है कि when to scale your database. ठीक है, अब आपको पता कैसे चलेगा कि हाँ मेरे को अपने database को स्केल करना है, मैं काम किए जा रहा हूँ, मतलब मेरे को कैसे पता चलेगा कि हाँ यार, मतलब सब बोलते हैं कि database स्केल कर दो, ये कर दो, वो कर दो, बट कब करना है। सो, उसके लिए कुछ चीज़ें हम देखते हैं। बेसिकली आप रैम सीपीयू देखोगे कि आपके database है जो उसकी रैम एकदम हंड्रेड परसेंट यूज़ तो नहीं हो रही है, सीपीयू बहुत ज़्यादा यूज़ तो नहीं हो रहा है, हार्ड डिस्क भरने वाली तो नहीं है, और आपके जो नेटवर्किंग है आपके database के साथ वो फुली यूटिलाइज तो नहीं हो रही है, वहाँ पे भी आपको मतलब स्केल करने की ज़रूरत पड़ सकती है। ठीक है, एंड इसके अलावा आपको रीड स्केल करने हैं। मान लो आप कुछ फीचर लॉन्च करने वाले हो जो कि एकदम लगा लो आपके डेढ़ गुना दो गुना ट्रैफिक बढ़ा देगी और आपका लगभग एट्टी परसेंट चल रहा है सब कुछ, तो वहाँ पे भी आपको स्केल करने की ज़रूरत पड़ेगी। एंड राइट्स को बढ़ाने के लिए भी आपको स्केल करने की ज़रूरत पड़ती है कि लेट्स से अभी आपको दो सौ राइट्स पर सेकेंड हो रहे हैं, बट बाद में मान लो आपकी कोई फंक्शनलिटी आप कुछ एडिटिंग फीचर डाल रहे हो जिसके वजह से तीन सौ राइट्स पर सेकेंड हो जाएंगे, क्या पता आपका database वो ना ले पाए। ठीक है, तो आप मतलब आपका database वो नहीं ले पाएगा तो आपका सिस्टम फट जाएगा एंड आपको काफ़ी दिक्कत होगी, यूज़र्स को काफ़ी दिक्कत होगी। सो ये सब पैरामीटर्स है बेसिकली। इसके अलावा और क्या कर सकते हैं, इसके अलावा जैसे आपकी ए पी आईज़ हैं उनकी लेटेंसी बढ़ना स्टार्ट हो जाएंगी, जिनमें कम टाइम लग रहा था, जैसे मान लो कुछ मिली सेकेंड्स में रिस्पॉन्स दे रही थी कोई ए पी आई और वो बहुत ज़्यादा टाइम लेने लग गई है, तो वो भी एक काफ़ी बड़ा पैरामीटर्स है। एंड ये सब हम एक मॉनिटरिंग सिस्टम के थ्रू करते हैं। सो हमारा जो database चल रहा होता है उससे काफ़ी मैट्रिक्स पुश करते हैं हम। एंड जैसे प्रोमेथियस हो गया, ग्राफाना के थ्रू डैशबोर्ड बना के वहाँ पे हम देखते हैं लेटेंसीज वगैरह कि भाई अभी मेरी ये लेटेंसीज आ रही हैं, ये राइट्स की लेटेंसीज लेटेंसीज हैं, ये रीड की हैं, इतनी इतने सी पी यू यूज़ हो रहा है, इतनी मेमोरी यूज़ हो रही है। तो ऐसे नहीं आपकी database के अंदर आप लॉग इन करके देखते हैं। आपका अगर छोटा सिस्टम है तो आप वैसे कर सकते हैं, बट जनरली हम ये पूरे का पूरा मैट्रिक हम प्रोमेथियस में या फिर किसी डेटाडॉग में या फिर सिमिलरली न्यू रेलिक इस टाइप के सॉल्यूशंस में हम पुश कर देते हैं और वहाँ पे हम विजुअली एनालाइज करते हैं। इसके रिगार्डिंग में मैं वीडियोस बनाऊंगा थोड़े टाइम में। सो बेसिकली हम विजुअली देखते हैं, जैसे हमारे पास बड़े सिस्टम्स हो जाते हैं तब, छोटे में आप काम चला सकते हो। मान लो आपका उतना बजट नहीं है, टीम नहीं है वो सब मेंटेन करने के लिए। तो आपका छोटा सिस्टम होता है तो आप वहाँ पे एक सिस्टम पे लॉग इन करके वहाँ पे आप देख सकते हो कि हाँ मान लो मेरी एक वर्डप्रेस साइट ही चल रही है तो मैं सिस्टम पे लॉग इन करके देख लूँगा मैं उसके लिए, क्योंकि सेटअप के लिए बहुत ज़्यादा टाइम एफर्ट लगता है, ठीक है। तो इससे आप पता लगा सकते हो कि हाँ मेरे को अब ज़रूरत है database स्केल करने की। नेक्स्ट आइए डिस्कस करते हैं कि टाइप्स ऑफ scaling क्या-क्या होती है, कौन से कौन से टाइप्स की scaling होती है। सो बेसिकली हमारे बेसिकली हमारी दो टाइप की scaling होती है, एक होती है हमारी वर्टिकल scaling एंड एक होती है हॉरिजॉन्टल scaling, ठीक है। तो वर्टिकल scaling में हमारा क्या होता है, जैसे कि मेरा एक छोटा सर्वर है यहाँ पे, जैसे आप देख सकते हो इसमें ये सर्वर दिखा रखा है, ये बेसिकली लगा लो छोटा है, ये चौंसठ जी बी रैम है इसकी, एंड मान लो आ, ए, ये थर्टी टू कोर्स का है, ठीक है। सो बेसिकली हम इसको अपग्रेड कर सकते हैं। मान लो मैंने one twenty eight G B RAM कर दी इसकी, सिक्सटी फोर कोर दे दिया इसको, नेटवर्क बैंडविड्थ बढ़ा दी, डबल केयर वायर्स लगा दी, डबल केबल लगा दी मैंने, ट्रिपल केबल लगा दी, नेटवर्क इंटरफेसेस लगा दिए मैंने। सो, इस तरह से हम उसी सिस्टम के अंदर कुछ कंपोनेंट्स अपग्रेड कर देते हैं। वो हो सकता है रैम हो, सीपीयू हो, ठीक है, उसकी हार्ड डिस्क उसके अंदर एक्स्ट्रा ऐड कर दी, मान लो एक टीबी फुल होने वाली थी, मैंने चार टीबी और लगा दी, ठीक है, एंड नेटवर्क इंटरफेसेस लगा दिए उसके अंदर, ठीक है, एंड पावर सप्लाई बढ़ा दी उसकी, जो कि ये सब कंपोनेंट ऐड होंगे तो पावर सप्लाई भी ज़्यादा चाहिए होगी। तो ये हो गया वर्टिकल scaling. सो आप बेसिकली वर्टिकली उसको स्केल कर रहे हैं, आप छोटा था आपका, बड़ा कर रहे हैं आप उसको, मतलब फैट बना रहे हैं एक तरह से, तो ये वर्टिकल scaling बोला जाता है इसको। ये ओवर द टाइम थोड़ी महँगी होती चली जाती है। जैसे आपके छोटे सिस्टम होते हैं तो ठीक है, जैसे आपने थोड़ा बढ़ाया तो आपका एक्चुअली जो कॉस्ट होती है कंपोनेंट्स की वो बढ़ती चली जाती है। आप आप दो मशीन्स बत्तीस बत्तीस जी बी की लोगे वो आपको सस्ती पड़ेगी ओवर द टाइम, जो कि आप एक चौंसठ जी बी की मशीन लोगे, ठीक है, तो वो काफ़ी महँगी पड़ने लग जाती हैं चीज़ें, एंड उनके लिए स्पेशलाइज्ड हार्डवेयर होता है तो वो काफ़ी महँगी पड़ती हैं, ठीक है, ये इसका एक ड्रॉबैक है। एंड आप इनफाइनाइटली स्केल भी नहीं कर सकते, मतलब ऐसा तो है नहीं कि भाई मैं हमेशा रैम बढ़ा पाऊँगा, मेरी वन ट्वेंटी एट जी बी मैंने डाल दी अभी, फिर उसके बाद टू फिफ्टी सिक्स कर दी, फाइव वन टू कर दी, नहीं, ऐसा नहीं होगा, मतलब एक लिमिटेशन होगी, उसके बाद आप नहीं कर पाओगे, और लिमिटेशन भी ऐसी है कि सुपर एक्सपेंसिव हो जाएगा टाइम के साथ, ठीक है। एंड दूसरी scaling होती है हमारी हॉरिजॉन्टल scaling. सो इसके अंदर क्या होता है कि ये हम हॉरिजॉन्टली यानी ऐसे डब्बे डब्बे ऐड करते चले गए, ठीक है। सो जैसे यहाँ पे भी देख रहे हैं हम कि एक डब्बा था हमारे पास, अभी हमारे चार डब्बे आ गए हैं, ठीक है। सो हम कैपेसिटी ऐड कर रहे हैं। सो इस वाली scaling में क्या होता है कि आप जब भी आपको कैपेसिटी चाहिए आप एक दो मशीन ऐड कर देते हो, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टल scaling हो गई हमारी। अब मान लो मेरे को मेरे को पता है कि भाई मेरा डबल होने वाला ट्रैफिक, तो मेरे चार डब्बे थे, मैं चार डब्बे और लगा दूंगा, आठ डब्बे हो गए, मेरी कैपेसिटी हैंडल हो जाएगी। बट उसके लिए सिस्टम काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो जाता है, ये सस, हाँ, बाकायदा सस्ता पड़ता है, ऑलमोस्ट इनफाइनाइटली स्केलेबल है, बट आपको इसकी सिस्टम की कॉम्प्लेक्सिटी काफ़ी बढ़ जाती है इसको इम्प्लीमेंट करने में, ठीक है। तो ये ध्यान रखने की चीज़ें हैं इसके अंदर। सो, ये हमारी वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल scaling होगी। सो वर्टिकल बेसिकली क्या है, हम उसको डाउनवर्ड यानी उसको उसके अंदर कैपेसिटी ऐड करते चले जाते हैं, चीज़ें बढ़ा देते हैं, अपग्रेड कर देते हैं। इस तरह से हम उसको स्केल कर सकते हैं। एंड हॉरिजॉन्टली हम नंबर ऑफ इंस्टेंसेस बढ़ा देते हैं, उसके अंदर एक था, दो कर दिए, चार कर दिए, पाँच, आठ, पंद्रह, हम जितनी हमारी ज़रूरत है उतने हम इंस्टेंस ऐड कर दिए गए, हमारी कैपेसिटी मिल गई हमें, ठीक है। सो इस टाइप से आप स्केल कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं कि how we can scale our database, क्या क्या हमारे पास मेथड्स हैं या फिर क्या क्या तरीके हैं जिससे हम स्केल कर सकते हैं database को, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं। एक पहला है कि हम सेपरेट कर सकते हैं database को फ्रॉम application server, दूसरा अपग्रेड, तीसरा बेसिकली caching इंप्लीमेंट करके, and fourth replica, read replica बना के, and fifth is sharding. Sharding में वो भूत टाइप लगा रखा है क्योंकि Sharding यार काफ़ी काफ़ी कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है। ये सारे मैं वन बाय वन एक्सप्लेन करता हूँ आपको। First is basically separate data database from application server. So हमारा जनरली जैसे अगर लगा लो मेरी एक छोटी सी वेबसाइट है, छोटे सिस्टम्स के लिए होता है मेनली ये कि भी मान लो आप स्टार्ट कर रहे हो बिल्कुल, सो आपने कभी वर्डप्रेस सेटअप किया होगा तो क्या होता है कि आपका वर्डप्रेस के जो server होता है उसके अंदर ही आपका database server होता है, MySQL आपको मिलता है, ठीक है। उसी के अंदर आपको PHP डली हुई होती है, उसी के अंदर अपाचे चल रहा होता है, सो सब कुछ एक ही मशीन के अंदर चल रहा होता है, ठीक है। तो अब आप क्या है कि यहाँ पे अब आपको मान लो database का यूजेस बहुत ज़्यादा होने लग गया, तो आप एक चीज़ कर सकते हो कि आप अपना application server है जो आपका एक दूसरी वीएम के अंदर मूव कर दो एंड database दूसरे वीएम के अंदर मूव कर दो। So VM basically virtual machine, जो कि एक फिजिकल मशीन के अंदर मल्टीपल वर्चुअल मशीन्स हमें बना सकते हैं, वो हमें मिलती है क्लाउड पे, हमें वर्चुअल मशीन ही मिलती हैं, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हो कि अपने application server को आपने एक वर्चुअल मशीन के अंदर डाल दिया एंड दूसरे दूसरे वर्चुअल मशीन के अंदर आपने database डाल दिया। सो आपका जो server का लोड है एंड database का लोड है वो अलग अलग मशीन्स पे चल रहा है। सो अगर वो एक पे ही चलता है, एक प्रॉब्लम होती है, नॉइजी नेबर वाली प्रॉब्लम होती है। उसके अंदर क्या है कि आपका अगर जैसे database पे लोड आया तो आपका एप्लीकेशन भी स्लो हो जाएगा क्योंकि दोनों एक ही होस्ट पे हैं। सो वो काफ़ी प्रॉब्लमेटिक होता है, ये करना भी नहीं चाहिए। बट जैसे अगर आपका वही है कि कम बजट है तो स्टार्टिंग से आप एकदम ऐसा तो है नहीं कि बड़े बड़े वीएम लेके उनमें अलग अलग कर रहे हैं। प्लस हर चीज़ को करने की कुछ कॉम्प्लेक्सिटी होती है कि आपको भाई टीम लगानी पड़ेगी, आ, कुछ बैंडविड्थ वहाँ देनी पड़ेगी, तो सो ईजी होता है, इसलिए स्टार्ट ऐसे कर लेते हैं लोग कि एक ही पे दोनों चीज़ें। सो आप एक कुछ हद तक scaling ही होगी एक तरह से। आप मान लो एक एक मशीन यूज़ कर रहे थे, अब दो कर दी, ठीक है, आप आ, कुछ टाइम तक उसको यूज़ कर सकते हैं database को, उसको अपग्रेड किए बिना भी यूज़ कर सकते हैं, जस्ट सिंपली उसको दूसरी मशीन पे मूव करके, ठीक है। तो ये एक तरीका हो गया अगर आपका ऐसा है तो system. So next is basically vertical scaling. So आप अपना जो database है लगा लो वो थर्टी टू जी बी था, उसको one twenty eight G B कर सकते हो, अपग्रेड कर दिया आपने बेसिकली अपने database को, जो कि हमने वर्टिकल scaling के अंदर समझा था कि आप एक्स्ट्रा कैपेसिटी रैम वगैरह बढ़ा के सब अपने server को अपग्रेड कर सकते हैं। तो यही एग्जांपल मैंने लिया है। आपका क्लाइंट है बेसिकली एंड वो क्लाइंट आपका कनेक्ट होता है application server के साथ एंड database आपका ये कॉन्फ़िगरेशन थी पहले, बट आपने ये सब अपग्रेड कर दी इसके अंदर। सो, आपको बेसिकली एक तरह से वन फोर्थ ऑफ रैम मिल गई, ठीक है। उसके बाद डबल हमारे पास इस पर स्टोरेज आ गई, डबल हमारे पास स्टोरेज आ गई एंड थर्टी टू कोर हमने सी पी यू कर दिए इसके। उसके बाद चार लैन कनेक्शन लगा दिए। मतलब इसका नेटवर्क बैंडविड्थ बढ़ाने के लिए आप क्या है, मल्टीपल नेटवर्क इंटरफेस कार्ड होते हैं, एन आई सी होते हैं, उनको मल्टीपल लगा सकते हैं एक मशीन पे, ठीक है। तो आपका क्या है, जैसे कि मान लो एक टी बी पी एस ले रहा था, जस्ट हाइपोथेटिकल, एग्जैक्ट नंबर नहीं पता, मैं बता रहा हूँ जस्ट कि एक टी बी पी एस की स्पीड ले सकता है एक लैन वायर। सो आपने चार कर दिए तो चार टी बी पी एस हो गई, आपने चार गुना उसको ट्रैफिक झेलने की कैपेसिटी दे दी, ठीक है। तो इस तरह से आप अपग्रेड कर सकते हैं। सो ये दूसरा तरीका हो गया। तीसरा तरीका है कि आप क्या करें कि आप डायरेक्टली अपने एप्लीकेशन से database के साथ कनेक्ट ना करें, ये वाली चीज़ ना करके आप क्या कर रहे हैं कि एक कैश इंट्रोड्यूस कर दिया आपने, ठीक है। कैश क्या होता है, कैश बेसिकली आपने कोई क्वेरी की database में, ठीक है, और उसका जो रिजल्ट आया वो आपने स्टोर कर लिया एक फास्ट database के अंदर। फास्ट database या फिर इन मेमोरी database जैसे कि रेडिस होता है, इनके इनके बारे में मैं वीडियो बनाऊंगा, बट अभी समझ लीजिए कि कैश के अंदर क्या आपको इंस्टेंटली रिजल्ट मिल जाता है। जैसे मान लो आपकी एक क्वेरी है, आपने database को क्वेरी इशू की एंड वो देती है दस सेकंड लेती है, ठीक है। अब मान लो वो क्वेरी के लिए वो बार बार चल रही है, हर दो सेकंड पाँच सेकंड में चल रही है, तो उसका कोई फ़ायदा थोड़ी है कि हर बार मैं जाऊँ और पाँच पाँच दस दस सेकंड जाके database पे टाइम लगाऊँ और वो सेम रिजल्ट दे रही है, ठीक है। तो उसको हम क्या करते हैं, कैश कर लेते हैं। कैश कर लिया मैंने, जब भी मेरे पास मैं जब भी उस क्वेरी का रिजल्ट लेने जाऊँगा ना, सबसे पहले मैं क्या करूँगा, कैश में देखूँगा अपने कि हाँ मेरे पास कैश में है। जैसे रेडिस मान लो लगा लिया मैंने, कैश में जाऊँगा, मैं देखूँगा हाँ मेरे पास रिजल्ट है तो मैं वहीं से रिटर्न कर दूंगा। और ये मिली सेकेंड्स में होता है, यानी एक दो मिली सेकेंड्स में मेरे को रेडिस से रिस्पॉन्स मिल जाएगा। मेरे को देखो दस सेकेंड लग रहे थे, वहाँ मैंने एक दो मिली सेकेंड में दे दिया, ठीक है। तो आप caching से आप अपनी रीड कैपेसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। जैसे मान लो आपकी कोई साइट है वो बहुत ज़्यादा रीड हैवी है, लगा लो आप कोई ई कॉमर्स वेबसाइट है एंड उसके अंदर कैटलॉग वगैरह होता है जैसे, जो कि बहुत कम चेंज होता है, ठीक है। तो उसके अंदर आप हर बार database से लेके आना मतलब नहीं बनता, ठीक है, डेटा लेके आना, तो आप कैश से उठाना स्टार्ट करते हो, ठीक है। तो ऐसे ही आप क्वेरीज भी कैश कर सकते हो, क्वेरीज के रिजल्ट भी कैश कर सकते हो, ठीक है। तो आपने क्या किया, एक क्वेरी बनाई, उस क्वेरी का एक सिंपल तरीका है, जैसे कि मान लो हैश निकाल लिया, एक हैश निकाल के एंड जो उसका रिस्पॉन्स आया तो आपने एक की वैल्यू पेयर डाल दिया रेडिस के अंदर, ठीक है। तो क्वेरी का हैश और उसका रिस्पॉन्स, अब जब भी आएगा, अब जब भी कोई नई क्वेरी आएगी उसका पहले हैश निकालो, रेडिस में देखो कि हाँ है या नहीं है। अगर हैश है तो वही जो रिस्पॉन्स आपने वैल्यू में रखा था उसको उठा के डीसीरियलाइज करके उसको फेंक दो, एप्लीकेशन को दे दो, एप्लीकेशन क्लाइंट को दे देगा, फेंकना नहीं है <laughs> ठीक है। सो बेसिकली ऐसे आप एक सिंपल स्ट्रेटेजी है कि आप यूज़ कर सकते हो हैशिंग यूज़ करके उसके अंदर, एंड आप चीज़ें स्टोर कर सकते हो एंड रिस्पॉन्स रिटर्न कर सकते हो, ठीक है। सो ऐसे आप बेसिकली आप काफ़ी ज़्यादा रीड कैपेसिटी आप डाल सकते हो, मतलब रीड्स को काफ़ी ज़्यादा स्केल कर सकते हो ऐसे, मतलब आपके database का लोड ख़त्म ही कर दोगे आप एक तरह से, बहुत ज़्यादा। जैसे आपकी जैसे वर्डप्रेस है, वर्डप्रेस में चेंज ही नहीं होता यार कभी, मतलब बहुत रेयरली चेंज होता है। मतलब आपने कोई नया आर्टिकल डाला तो कुछ नया ही आएगा ना, वो मतलब कुछ ज़्यादा चेंज नहीं होता है। तो आप वो एक बहुत एक परफेक्ट एग्जांपल है, वहाँ पे आप caching लगा दो। आपने शायद किया भी हो कि caching का प्लगइन डाल दिया तो वो क्या करता है, आपकी स्टैटिक फाइल्स बना देता है एंड उसको ही रिटर्न करने लग जाता है अपाचे डायरेक्टली, ठीक है। तो ऐसे ही इसके अंदर आपने कैश डाली तो आप क्वेरीज के रिजल्ट कैश कर सकते हो, उसको रिटर्न कर सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे रेडिश, मैम कैश, इस टाइप की caching आप यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट तरीका है बेसिकली रीड रेप्लिका क्रिएट करके। सो आप जैसे आपका मान लो एक नॉर्मल आर्किटेक्चर था कि आपका एप्लीकेशन था एंड database था, ठीक है। अब आपके रीड्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, ठीक है। तो रीड्स को स्केल करने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप बेसिकली क्या किया आपने database के रेप्लिका बना दिए, ठीक है। तो मेरे पास जब भी कोई मतलब मैं कुछ भी राइट करूँगा तो इस वाले database के अंदर होगा, ठीक है। और ये रेप्लिकेट हो जाएगा साथ के साथ, कुछ मिली सेकेंड्स या सेकेंड्स की लेटेंसी होती है एंड ये जाके इनके अंदर रीड रेप्लिका के अंदर रेप्लिकेट हो जाता है, ठीक है। मैंने जैसे एक एक टेबल थी, यूज़र टेबल थी, उसके अंदर एक एंट्री की तो साथ के साथ इनके अंदर चला जाता है। कुछ सेकेंड्स या मिली सेकेंड्स की लैग होता है क्योंकि इसको जाने में टाइम लगेगा उधर प्रोसेसिंग में थोड़ा हल्का सा, बट वो अवेलेबल हो जाता है वहाँ पे, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, आप जब भी रीड करना है तो आप रीड ना तीन जगह से कर सकते हो। आप, आप रीड रेप्लिका से रीड कर सकते हो, database से भी, इस database से रीड कर सकते हो, दूसरे रीड रेप्लिका से भी कर सकते हो। तो आपने एक कर, एक तरह से तीन गुना बढ़ा दी अपनी कैपेसिटी, ठीक है। जब अभी आप हंड्रेड रिक्वेस्ट पर सेकेंड ले रहे थे रीड की, हाइपोथेटिकल है, ठीक है। सो अभी आप थ्री हंड्रेड ले सकते हो क्योंकि आपके पास तीन रेप्लिका आ गई, ठीक है। एंड आप इनको अपग्रेड भी कर सकते हो, इनकी सीपीयू रैम बढ़ा के थोड़ा और कैपेसिटी आपको ऐड करनी हो तो वैसे भी आप कर सकते हो, ठीक है। इस तरह से आप रीड रेप्लिका करके एंड आप अपनी रीड्स काफ़ी फास्ट कर सकते हो, ठीक है। इसके आगे ऐसा भी कर सकते हो आपकी, इसके आगे आपने caching लगा दी, ठीक है, caching लगा दी तो रीड रेप्लिका प्लस caching, मतलब वो ज़रूरत पड़ती नहीं रीड रेप्लिका की अगर आपने caching लगा दी है तो मेनली। बट हो सकता है कि आपके बहुत बहुत ज़्यादा रीड हो, बट आपके जैसे कैश मिस बहुत ज़्यादा हो रहे हो तो आपको रीड रेप्लिका वहाँ पे लगाने पड़ेंगे। एंड इन रीड रेप्लिका का एक फ़ायदा और होता है कि आपका रिडंडेंसी बढ़ गई। रिडंडेंसी मतलब कि आपका अगर मान लो मास्टर में कुछ प्रॉब्लम होगी तो आपका डेटा है, ऐसा नहीं है कि आपका मतलब ख़त्म सब कुछ, दुनिया ख़त्म हो गई, बैकअप से ही निकालना पड़ेगा कुछ, नहीं। आपका एक database, दो database और हैं जैसे इस केस में, उनको आप किसी को भी मास्टर कर सकते हो, फेल ओवर करके आप उनको किसी को मास्टर बना सकते हो एंड वहाँ से आप अपना सिस्टम कंटिन्यू कर सकते हो, आपका सिस्टम रुकेगा नहीं, ठीक है। Next is sharding.
बहुत ख़तरनाक है भाई ये, पूरा कई वीडियोस बनानी है इसके ऊपर मैंने। Subscribe कर लेना एंड लाइक कर देना यार प्लीज़, यूट्यूब आप जैसे और लोगों को दिखाएगा ये वीडियो, सो काफ़ी हेल्प हो जाएगी मेरी, बहुत एफर्ट लगता है ये सब बनाने में। अब समझते हैं थोड़ा Sharding. तो बेसिकली कई बार क्या होता है कि आपको, जैसे आप एक रिलेशनल database यूज़ कर रहे थे, ठीक है, आपकी रैम भी फुल हो गई, मान लो कि भाई आपने चौंसठ जी बी या एक सौ अट्ठाईस जी बी, दो सौ छप्पन जी बी दे दी, उसके बाद मतलब, और वो भी महंगी पड़ने लग जाती हैं, ठीक है, आप ऐड ही नहीं कर सकते रैम या फिर कैपेसिटी, आप मतलब आप हार्ड डिस्क नहीं कर सकते। मान लो आपकी चार टी बी भर चुकी है और चार टी बी से ज़्यादा लगा लो सपोर्ट ही नहीं करता, ठीक है, हाइपोथेटिकल है बट मान लो कि नहीं करता, ठीक है। अब आप क्या करोगे उसका, तो आप क्या है, अब हॉरिजॉन्टल scaling के लिए क्या करते हैं हम उसको, हम उन टेबल्स को स्प्लिट करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। जैसे मान लो मेरे एक यूज़र टेबल है, ठीक है, उसमें बिलियंस ऑफ रिकॉर्ड्स हैं और उसमें और भी ऐड होते रहेंगे, ठीक है, और वो बहुत ज़्यादा स्पीड से बढ़ रही है और उस अकेली टेबल का साइज़ ही लगा लो चार टी बी हो गया है, ठीक है। अब चार टी बी उसका साइज़ हो गया है तो मैं उसको अब कैसे स्प्लिट करूँ, मेरे को अब वो टेबल चाहिए, मैं उसको एक database हैंडल नहीं कर पा रहा है, मेरे को स्प्लिट करना ही पड़ेगा, मेरे पास कुछ ऑप्शन ही नहीं है वहाँ पे, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा इस केस में, मैं उसको स्प्लिट कर दूंगा एंड मैं उसको, जैसे लगा लो मैंने तीन सर्वर बना दिए, एक टेबल को मैंने जैसे यूज़र टेबल तीन सर्वर्स पे डाल दी, ठीक है। तो वहाँ पे हम database की Sharding कर सकते हैं, ठीक है। तो उसका मतलब वन थर्ड डेटा मैंने एक सर्वर पे रखा, दूसरा आ, मतलब वन थर्ड दूसरे पे, दूसरा तीसरा वन थर्ड तीसरे पे, ठीक है। तो अब मैं उसमें कई टेक्निक्स होती हैं कि आप उसको डेटा को डिवाइड कैसे करोगे, लोड सब पे आना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक पे ही हॉटस्पॉट बन रहा है, बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं, मैं नेक्स्ट वीडियोस में कवर करूँगा वो सब, ठीक है। तो बेसिकली Sharding में आप ना उस डेटा को स्प्लिट करके और अलग अलग सर्वर्स में रख देते हो, ठीक है। इसकी इम्प्लीमेंटेशन बेसिकली आप अपने एप्लीकेशन के अंदर ही करते हो, सो बेसिकली कॉम्प्लेक्स हो जाता है उसको हैंडल करना थोड़ा, एंड काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं, काफ़ी फ़ायदे हैं इसके। आप हॉरिजॉन्टली आप कैपेसिटी ऐड करो, स्केल हो गया आपका, तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे भी होते हैं और कुछ नुकसान भी हैं। बेसिकली नुकसान एज इन की कुछ ट्रेड ऑफ है, आपको टाइम या फिर एनर्जी वहाँ पे लगानी पड़ेगी, ठीक है, इस टाइप से। सो ये हो गई हमारी Sharding. इसको मैं अच्छे से कवर करूँगा आने वाली वीडियोज़ में और उसमें अच्छे से समझेंगे इसके प्रोज कॉन सब कुछ। अभी के लिए इतना ही है इसमें, ठीक है। तो एक बार दोबारा रिआइटरेट कर लेते हैं। सो scaling मेथड्स हो गए हमारे पास कि database और application server को आपने हटा दिया, ठीक है, एंड caching आप इंप्लीमेंट कर सकते हो रीड्स को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा, एंड आप रीड रेप्लिका भी बना सकते हो, उससे क्या होगा कि आप अपनी रीड्स स्केल कर सकते हो, एंड बड़े सर्वर पे अपग्रेड करके भी आप बेसिकली अपनी कैपेसिटी बढ़ा सकते हो, मतलब उसको सर्वर को अपग्रेड कर सकते हो। And next is Sharding basically, ठीक है। एंड आप इन सब का हाइब्रिड भी ले सकते हो, ठीक है। आप ऐसा भी कर सकते हो कि आपने Sharding कर दी एंड Sharding के अंदर आपने रीड replicas बना दिए सब हर database के, जैसे मान लो तीन में स्प्लिट किया, उन तीन के भी दो दो रेप्लिका कर दिया आपने, तो टोटल आपके पास नौ सर्वर हो गए, एक दो तीन एंड इनके दो दो रेप्लिका, ठीक है, नौ सर्वर हो गए। उन उनके आगे आपने caching लगा दी, ठीक है। एंड उसको application server से तो पहले ही निकाल ही रखा था ऑब्वियसली हमने, ठीक है, और उनको अपग्रेड भी कर दिया बड़े बड़े सर्वर में, ठीक है। तो आप बहुत बहुत ज़्यादा ट्रैफिक ले सकते हो ऐसे, मतलब ज़रूरत पड़ेगी नहीं, बट आप Sharding तक पहुंच गए तो आपको मतलब आपके पास बहुत ज़्यादा डेटा है भाई, आप बहुत अमीर हो <laughs> आपकी कंपनी बहुत अमीर है, ठीक है। सो यही है I think इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे please like share and subscribe ज़रूर करें। इस टाइप की वीडियोस आती रहेंगी। प्लीज़ कमेंट में मेरे को बताइए किस टॉपिक पे बनवानी है, मैं बना दूंगा वीडियोस, ठीक है। प्लीज़ कमेंट करें। Thank you.